हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत है आपका Best Care Of Women's में।
फ्रेंड्स, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं जो कमेंट करके कहते हैं कि मैम हमें सिम्टम्स dikh rhe hai प्रेगनेंसी के, बट test negative आ रहा है, आ, सारे सिम्टम्स प्रेगनेंसी वाले ही हैं, हमने जो वीडियो देखे थे आपने जो बताए हैं सारे सिम्टम्स सही हैं पर टेस्ट हमारा निगेटिव आ रहा है और हमारे पीरियड्स मिस हुए आ, कई दिन हो गए हैं, अभी तक test negative क्यों आ रहा है। तो अगर आपको सिम्टम्स dikh rhe hai उसके बाद भी आपका test negative आ रहा है तो क्या इसका कारण होता है और कब सही समय होता है जब आपको टेस्ट करना चाहिए ताकि आपका रिजल्ट सही आए, और किन लोगों का test negative आता है प्रेगनेंसी टेस्ट करने पर प्रेग्नेंट होने के बावजूद भी। तो आज के इस वीडियो में हम वो सारी बातें करने जा रहे हैं। वीडियो आप सभी के लिए बेहद खास है क्योंकि ये आपके कमेंट्स पे है, आपकी क्वेरीज पर है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर दें। प्रेगनेंसी टेस्ट जब भी आप करते हैं तो कुछ लोग सोचते हैं कि हमने रिलेशन बनाया है तो उसके जस्ट बाद से ही प्रोसेस शुरू हो जाएगा प्रेगनेंसी का और हम एक हफ्ते के अंदर प्रेग्नेंट हो जाएंगे। तो एक्चुअली में ऐसा नहीं होता है कि जब आपने प्रेगनेंसी के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेशन बनाया है, आपको पता है कि हमने इस दिन रिलेशन बनाया है, प्रेग्नेंट होना चाहती हैं आप, तो प्रेग्नेंट होने के लिए आपने रिलेशन बनाया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसके जस्ट आफ्टर ही प्रेगनेंसी की स्टार्टिंग हो जाती है। अगर वो समय सही था जिस समय आपने रिलेशन बनाया है, अगर उस समय आपका एग रिलीज हुआ था जब आपने रिलेशन प्रेगनेंसी के लिए बनाया था, तो भी उसके बाद भी एक पूरा प्रोसेस होता है, एक पूरा नेचुरल प्रोसेस होता है जो कि अपना टाइम लेता है, तब जा कर के उसके बाद प्रेगनेंसी कंसीव होती है। जिस दिन आप प्रेगनेंसी के लिए रिलेशन बनाते हैं उस समय एग और स्पर्म जब मिलते हैं उसका फर्टिलाइजेशन हो तो उसके बाद काफ़ी सारे प्रोसेस है, काफ़ी सारे डिवीजन्स हैं जो उस एग में चलते हैं, स्टार्ट हो जाते हैं। उस डिवीज़न में एक हफ्ता लगता है। उसके बाद जब वो फर्टिलाइज्ड एग है वो ट्रेवल करके जब यूट्रस में जाके चिपकता है तो उस प्रोसेस में भी एक हफ्ते का, डेढ़ हफ्ते का समय लगता है। तो जो ओवल्यूशन का समय होता है वो पीरियड के 11 से 20 दिन के बीच का माना जाता है कि ये एक, एक हफ्ता 7 से 8 दिन जो खास समय होता है ये ओवल्यूशन का टाइम होता है। और बाद का जो 10 दिन का आखिरी का समय होता है, जो पीरियड्स आने के पहले का जो 10 दिन का समय होता है, वो पूरा implantation फेज समझा जाता है, क्योंकि उसमें ये 2 हफ्ते का समय ओवल्यूशन के बाद से शुरू हो जाता है जब प्रेगनेंसी कंसीव होने का प्रोसेस शुरू होता है। अब बात होती है कि हमको सिम्टम्स dikh rhe hai पर test negative क्यों आ रहा है। तो ये जब प्रेगनेंसी कंसीव होती है तो ये सारा खेल जो बॉडी में शुरू होता है ये होता है हार्मोन का।
H C G hormone human chorionic gonadotropic hormone होता है, जो कि पहले ब्लड में आता है, उसके बाद महिला के यूरिन में आता है, आपके पेशाब में आना शुरू होता है। तो सबसे पहले ब्लड में ही यह हार्मोन आता है, उसके बाद ही यूरिन में आता है। तो जब आप प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं तो सबसे पहले तो आपको पीरियड डेट अपनी पता होनी चाहिए कि आपका जो लास्ट पीरियड आया था वो किस डेट पे आया था। बहुत सारे लोग हैं जिनके की पीरियड्स इरेगुलर हैं, टाइम पे कभी आते नहीं हैं, तो वो लोग अपनी पीरियड डेट अक्सर भूल जाते हैं। ऐसे काफ़ी मुझे कमेंट्स भी आए कि उन्हें अपनी एलएमपी याद ही नहीं है, उनकी प्रेगनेंसी कंसीव हो गई, उन्होंने अल्ट्रासाउंड कराया बट उन्हें अपनी एलएमपी याद नहीं, या फिर वो प्रेगनेंसी टेस्ट कर रहे हैं, निगेटिव आ रहा है बट उन्हें अपनी पीरियड डेट पता नहीं है और उन्हें सारे सिम्टम्स प्रेगनेंसी के दिख रहे हैं। तो पहली बात तो आपको आपके पीरियड डेट का कंफर्म होना बेहद ज़रूरी है। अगर आपके पीरियड्स इरेगुलर हैं, एक डेढ़ महीने में, दो महीने में आते हैं, तो उसको नोट करके रखिए कि आपका लास्ट पीरियड कब आया था, क्योंकि अगर आप प्रेग्नेंट हो भी जाएंगे तो आगे चल के ये आपको बहुत काम आएगा। ये आपकी जानकारी के लिए होना बेहद ज़रूरी है। तो आपकी जो पीरियड डेट है, जब आपके पीरियड मिस हो जाए, उसके बाद आपको सिम्टम्स भी, जब भी महिला कोई भी प्रेग्नेंट होती है तो ऐसा नहीं है कि कोई भी सिम्टम्स भी नहीं आएगा और सीधे प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आएगा। छोटा बड़ा दो चार आठ दस सिम्टम्स सभी को आते हैं, किसी को सिर्फ एक दो तीन ही सिम्टम्स आते हैं और किसी को काफ़ी सारे सिम्टम्स शुरू हो जाते हैं। उनके सर दर्द भी होगा, उनको वॉमिटिंग भी होगी, नोजिया भी होगा, थकान भी होगी, भूख नहीं लगेगी, लगेगी भी बहुत ज़्यादा, नींद आएगी या फिर नहीं आएगी, फीवर होगा। कुछ लोगों को बहुत सारे सिम्टम्स आते हैं, कुछ लोगों को हल्के फुल्के होते हैं, जैसे सिर्फ कमर में दर्द हो गया, थोड़ा बहुत ब्रेस्ट में टेंडरनेस हो गई, पीरियड्स लाइक क्रैम्प्स हो गए, बस इतने ही सिम्टम्स आते हैं और उनके पीरियड्स मिस होते हैं और प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है। पर आते सिम्टम्स सबको ही है, कम ज़्यादा चाहे कुछ भी हो। तो इस पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, आपकी बॉडी खुद ही इंडिकेशन देना शुरू करती है। उसके बाद जब आप प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे एक हफ्ते बाद जब आपके पीरियड्स मिस हो जाएं, उसके बाद आप प्रेगनेंसी टेस्ट करें। तो काफ़ी सारे लोग हैं जिनके टेस्ट बिल्कुल पॉजिटिव आते हैं, दोनों लाइन एकदम डार्क आती है। वहीं कुछ लोग ये भी कमेंट करते हैं कि हमें सिम्टम्स भी दिख रहे हैं लेकिन हमारी एक लाइन डार्क आ रही है, एक लाइट आ रही है। तो इस केस में अगर आपकी एक लाइन डार्क आ रही है, एक लाइट आ रही है, तो आपको फिर से पाँच से छः दिन बाद दोबारा टेस्ट करना चाहिए। तो फिर से टेस्ट करने पर वो लाइन भी डार्क हो जाती है। अब दूसरी बात, दूसरा जो केस होता है कि pregnancy symptoms तो सारे हैं लेकिन यूरिन टेस्ट में निगेटिव आ रहा है, तो ऐसे केस में ब्लड टेस्ट करवा लेना बेहतर होता है। जैसा कि मैंने कहा कि जब एचसीजी हार्मोन प्रोड्यूस होना बॉडी में शुरू होता है तो वो सबसे पहले ब्लड में आता है, उसके बाद यूरिन में आता है।
तो इसलिए ब्लड टेस्ट आप करा लीजिए। अगर आपके यूरिन टेस्ट में निगेटिव आ रहा है और आपको सारे सिम्टम्स दिख रहे हैं, पीरियड्स भी मिस हैं, तो बेहतर होगा कि आप ब्लड टेस्ट करा लीजिए, आपका रिजल्ट पॉजिटिव आ जाएगा अगर प्रेगनेंसी कंसीव होगी। तो ऐसे भी कमेंट्स आए हैं जिनके यूरिन test negative थे लेकिन ब्लड टेस्ट में उनकी प्रेगनेंसी कंसीव हुई है। तो इसलिए ये भी कंफर्म करने का बेहतर तरीका होता है, क्योंकि ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी जो है वो शुरुआत में ही एकदम बहुत क्लियर नहीं हो पाती है। जब प्रेगनेंसी पाँच से छः हफ्ते की, सात हफ्ते की हो जाती तब उसमें क्लियरली सैक बनता है, शुरुआत में एम्ब्रियो वो भी नहीं बनता है। लेकिन अगर आप ब्लड टेस्ट करवा लेंगे तो काफ़ी हद तक आप क्लियर हो जाएंगे कि आपकी प्रेगनेंसी हो गई है। और टीवीएस में बहुत सारे लोगों की शुरुआती प्रेगनेंसी पकड़ में नहीं आती है, वहीं कुछ लोगों की पकड़ में आ भी जाती है। तो ब्लड टेस्ट एक बेहतर तरीका होता है अगर आपका यूरिन test negative आ रहा है तो। तो ये थी वो खास जानकारी कि जो बहुत सारे लोग आप में से कमेंट करके सब्सक्राइबर्स कहते हैं कि मैम हमारे सिम्टम्स दिख रहे हैं, पीरियड्स भी मिस हैं, पर टेस्ट भी निगेटिव है। तो आप ये तरीके अपना करके अपना टेस्ट पॉजिटिव ला सकते हैं या फिर अपनी प्रेगनेंसी कंफर्म कर सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं हैं और अपना कंफ्यूजन दूर कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा, जानकारी कैसी लगी, प्लीज़ हमें कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। पसंद आए तो एक लाइक की उम्मीद आपसे करते हैं और चैनल पे फर्स्ट टाइम व्यू कर रहे हैं, वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए मिलते हैं नए खास वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay.